Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों आज का टॉपिक है test measurement and evaluation in physical education, यानी शारीरिक शिक्षा में परीक्षण, मापन और मूल्यांकन। दोस्तों वन लाइनर क्वेश्चंस के माध्यम से मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर रही हूँ। ये पार्ट टू है, पार्ट वन में मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। तो दोस्तों जैसा कि इसका थ्योरी सेशन देखना चाहते हैं, इसके all topic cardio respiratory endurance, B M I and skill test and जितने भी प्रक्रियाएं हैं physical fitness and test measurement and evaluation से रिलेटेड सभी के बारे में डिटेल में पढ़ने के लिए जाइए Playlist में चेकआउट कीजिए और सभी टॉपिक को डिटेल में पढ़िए। जैसा कि दोस्तों आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही मेरे चैनल पे सभी वीडियोज होता है और आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है सभी चीज़ें, तो आपके पास समय नहीं है एंड आने वाले जितने भी एग्जाम्स होंगे और जितने भी अदर स्टेट के एग्जाम है सभी के लिए मेरे चैनल पे physical education के सभी वीडियोज मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। वीडियो को पूरा देखिएगा और सभी टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, सभी लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन है रेशनल एक्विवलेंस रेशनल एक्विवेलेंस निर्धारण की पद्धति है। तो दोस्तों रेशनल एक्विवेलेंस जो है विश्वसनीयता यानी कि रिलेबिलिटी को निर्धारण करने की एक पद्धति है। नेक्स्ट है बैरोरिसेप्टर्स उस समय क्रियाशील या उद्दीप्त होते हैं जब रक्त दबाव बहुत अधिक होता है। तो दोस्तों क्वेश्चन आ सकता है कि बैरोरिसेप्टर्स किस समय उद्दीप्त होते हैं, तो जब रक्त दबाव यानी ब्लड प्रेशर बहुत अधिक होता है उस टाइम। नेक्स्ट दोस्तों पेडो रूल मापता है। तो दोस्तों पेडो रूल जो है एचिलिस टेंडन का लंबवत विचलन मापता है। एचिलिस टेंडन हमारे एड़ी पर होता है, तो जो सबसे मजबूत टेंडन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है एक स्पाइरोमीटर को फेफड़ों का आयतन और किसको रिकॉर्ड करने और मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो ये ऑक्सीजन को खपत की यानी फेफड़ों की क्षमता यानी वाइटल कैपेसिटी को मापता है। नेक्स्ट है एक मांसपेशी या मांसपेशियों के समूह में इलेक्ट्रिकल गतिविधि को रिकॉर्ड करने की विधि को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसको इलेक्ट्रोमायोग्राफी कहा जाता है। जो उत्तेजना होती है, जो स्टिमुलस होती है संदेश होते हैं, इम्पल्स होते हैं, आवेग होते हैं, हमारे मसल्स तक आते हैं, और जिसे न्यूरोमस्कुलर कंट्रैक्शन के वीडियो में मैंने डिटेल में बताया हुआ है। तो जो वो आवेग आते हैं हमारे मांसपेशियों के अंदर, एक्शन पोटेंशियल आता है जिससे मसल्स जो है एक्टिव होते हैं कार्य करने के लिए, कंट्रैक्ट होने के लिए, उस चीज को मापा जाता है इलेक्ट्रोमायोग्राफी से। नेक्स्ट दोस्तों, मोटर कार्यक्रम आधारित सिद्धांत किस पर आधारित है? तो यह सोपानीकृत व्यवस्था हेरिचिकल अरेंजमेंट पर आधारित है। नेक्स्ट है, व्यायाम के लिए शरीर की तत्परता को मापने का एक तरीका है बी एम आई माप। कौन सा बी एम आई स्कोर मोटापे को इंगित करता है? तो दोस्तों शरीर की तत्परता, आपकी जो वेट है, भार है, आपके शरीर की लंबाई के अनुसार ठीक है या नहीं, इस चीज को मेजर किया जाता है बी एम आई के द्वारा। यानी कि व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात होता है। बी एम आई का फुल फॉर्म होता है बॉडी मास इंडेक्स। जैसा कि दोस्तों यह शरीर बॉडी कंपोजिशन के अंतर्गत आता है। शरीर में उपस्थित वसा, मांसपेशी एवं अस्थियों की मात्रा बॉडी कंपोजिशन निर्धारित करती है। और बी एम आई होता है किसी व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात, बॉडी मास इंडेक्स। जैसे कि बी एम आई ज्ञात करने का फार्मूला होता है weight in K G upon metre in height in metre square, यानी वेट के जी में कितना किलोग्राम आपका वेट है, भार है, और उसमें भाग दे देंगे आपका जितना हाइट होगा यानी लंबाई होगा मीटर में, उसका स्क्वायर करके भाग देके ज्ञात किया जा सकता है। तो जैसे कि बी एम आई के फार्मूला को तैयार किया था उन्नीस सौ तीस में एडोल्फ क्वेटलेट ने, बेल्जियम के गणितज्ञ ने। और जैसा कि दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के अनुसार तो बी एम आई जो है अगर अठारह से कम है तो आप अंडरवेट यानी कि कमजोर वाली स्थिति में आएंगे, जिसमें digestive problem, weakness, stress, anxiety, muscles breakdown etcetera problems आ सकते हैं। बट यदि आप उन्नीस से बाईस दशमलव नौ आपका बी एम आई है कैलकुलेट करने पर, तो आपका नॉर्मल यानी ऑल सभी चीज़ें गुड हैं। अगर बाईस दशमलव नौ से यानी तेईस से चौबीस दशमलव नौ तक है तो ओवरवेट होना आरंभ हो गया है। अब पच्चीस से आगे हो गया है तो आप ओबेसिटी के शिकार होने लगे हैं। और जब चौंतीस से भी ऊपर, बत्तीस तीस से ऊपर चले गए तो एकदम ओबेसिटी यानी कि मोटापा के शिकार आप हो जाते हैं। तो यहाँ पे है बी एम आई कितना मोटापे का इंगित करता है, तो बी एम आई बत्तीस से ऊपर। जैसा कि दोस्तों आपके जो सरस्वती प्रकाशन का बुक है इलेवन ट्वेल्थ का, उसमें बी एम आई कैलकुलेट के लिए जैसे कि आपकी हम लोग श्याम नारायण सिंह के बुक से आपने पढ़ा होगा और उसमें डब्ल्यू एच ओ के अनुसार क्लासिफिकेशन किया गया है, जिसमें बी एम आई होना चाहिए बाईस या बाईस दशमलव नौ होना चाहिए अच्छे कंडीशन के लिए, जबकि और इंटर के एन सी ई आर टी book में दिया हुआ है चौबीस दशमलव नौ, तो चौबीस दशमलव नौ गुड, अठारह दशमलव पाँच से चौबीस दशमलव नौ नॉर्मल यानी गुड कहा गया है, और पच्चीस से ज़्यादा ओवरवेट हो जाता है और तीस से ऊपर है तो वो ओबेसिटी यानी मोटापा का शिकार हो जाता है। नेक्स्ट है कैनेडियन परीक्षण कितने समय अवधि के अंदर होता है? तो दोस्तों यहाँ पे पैंतीस सेकेंड दिया हुआ है, मुझे इसका क्लियर नहीं है, आपको क्लियर होगा तो आप इसे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट दोस्तों बॉट पॉट को यह भी कहते हैं। तो दोस्तों बॉट पॉट हवा विस्थापन विधि होता है। नेक्स्ट है सामान्य गामक योग्यता परीक्षण की द्वितीय बैटरी जिसमें standing broad jump, medicine ball व जिगजैग रनिंग सम्मिलित है का निर्माण किया, तो इसको निर्माण किया था हेरोल्ड एम बैरो ने। नेक्स्ट है मानव शरीर को आकार एवं समानुपातिक मापन को क्या कहते हैं? तो इसको मा, मापन विज्ञान कहा जाता है या एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट है कूपर परीक्षण मापता है। तो दोस्तों यह वातापेक्षी क्षमता यानी कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस को मापता है, सहनशीलता को मापता है। कूपर ने बारह मीटर बारह मिनट वॉकिंग उन्नीस सौ सत्तर में बनाया एंड बारह minute swimming, cycling and jogging को उन्नीस सौ बयासी में बनाया। नेक्स्ट है मोटर एबिलिटी से संबंधित परीक्षण है। यह Rogers test, Barrow's test, McLeod's test and Scott's related है। नेक्स्ट है स्किन फोल्ड कैलिपर क्या मापता है? दोस्तों शरीर की वसा को मापता है, ठीक है, यानी परिधि को। नेक्स्ट है दोस्तों टेस्ट से प्रश्न को निकाल देने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण आधार क्या है? तो यह है आइटम वैलिडिटी। नेक्स्ट है प्रयोगशाला में परीक्षण का वास्तविक टेस्ट उसकी किस बात में स्थित है? तो उसके कारणत्व कारणत्व यानी कि कॉजल में स्थित है। नेक्स्ट है विश्वसनीयता किसके द्वारा स्थापित की जा सकती है? तो दोस्तों विश्वसनीयता यानी कि रिलायबिलिटी जो है वह निर्धारण करने के लिए छह विधियां होती है। यानी कि आपको मैंने बताया हुआ है कि एक अच्छे क्राइटेरिया फॉर गुड टेस्ट, एक अच्छे परीक्षण की कसौटियां होती हैं वैज्ञानिक प्रमाणिकता, प्रशासनिक व्यवहारिकता एंड शैक्षिक प्रयोग, जिसमें से वैज्ञानिक प्रमाणिकता के लिए reliability, validity, objectivity, norms, standard पांच विधियां होती हैं। जिसमें से रिलायबिलिटी यानी विश्वसनीयता वह होता है, रिलायबिलिटी यानी कि विश्वसनीयता जो होता है कि बार बार परीक्षण लेने पर जो स्कोर आए एक ही प्राप्त हो, यानी कि परीक्षण कभी भी कहीं भी किसी कितनी भी बार आयोजित किया जाए परिणाम एक जैसा हो तो कहा जाता है कि वो रिलेबल है। रिलेबिलिटी को consistency, dependability, stability, test worthiness and repeatability भी कहा जाता है। और रिलेबिलिटी ज्ञात करने के लिए, विश्वसनीयता ज्ञात करने के लिए पांच विधियां होती हैं, जिसमें से होता है टेस्ट रीटेस्ट मेथड यानी कि परीक्षण पुनः परीक्षण विधि जो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। एंड दूसरा होता है पैरेलल फॉर्म मेथड, तीसरा होता है इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलेबल मेथड, चौथा है स्प्लिट हॉफ मेथड यानी अर्ध विच्छेदन विधि, और पांचवा है कुडर रिचर्डसन रिचर्डसन विधि। नेक्स्ट है सार्जेंट जंप यानी कि वर्टिकल जंप क्या मापता है? तो दोस्तों यह पैर की विस्फोटक शक्ति को मापता है, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रैडी वॉलीबॉल परीक्षण के घटक हैं। तो दोस्तों ब्रेडी वॉलीबॉल परीक्षण के दो घटक हैं। ब्रेडी वॉलीबॉल परीक्षण के घटक हैं बॉलिंग, ठीक है, ये बॉलिंग क्षमता को मापता है। वॉलीबॉल में दो परीक्षण मेन पूछा जाता है, जिसका मैंने ट्रिक बताया था, आरबी चालीस पैंतालीस महिला पुरुष, आरबी आर से रसल लैंड वॉलीबॉल टेस्ट जो उन्नीस सौ चालीस में महिलाओं के लिए बनाया गया था, एंड बी से हो गया ब्रेडी वॉलीबॉल टेस्ट जो पुरुषों के लिए उन्नीस सौ पैंतालीस में बनाया गया था, जिसमें बॉलिंग क्षमता को मापा जाता है। नेक्स्ट है सोशियोग्राम द्वारा किसका नाता दर्शाया जाता है? तो सोशियोग्राम द्वारा समूह के सदस्यों की सामाजिक प्रवृत्ति को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है एक अच्छे परीक्षण घटकों के महत्व क्रम है। तो एक अच्छे परीक्षण घटकों के महत्व क्रम है दोस्तों, मैं अभी बताई थी विश्वसनीयता यानी रिलेबिलिटी, वैधता यानी वैलिडिटी, वस्तुनिष्ठता ऑब्जेक्टिविटी, प्रशासनिक क्षमता आदि को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है बी एम आई यानी कि बॉडी मास इंडेक्स को कैसे दर्शाया जाता है? तो बी एम आई यानी बॉडी मास इंडेक्स जो है आपका जो लंबाई है, आपका जो वेट है लंबाई के हिसाब से सही है या नहीं, यानी कि लंबाई और वजन का अनुपात होता है, इसे शरीर की वसा यानी कि को मेजर किया जाता है कि आपका आप फिट हैं या नहीं, कि ओबेसिटी है, मोटापा है या आप गुड हैं। तो इसके लिए weight in K G upon height in metre square इसके लिए निकालने का सूत्र होता है। नेक्स्ट है दोस्तों शरीर की घनत्व यानी कि शरीर की वसा को मापने के लिए, मोटापा को मापने के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? तो बी एम आई का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों वसा यानी कि घनत्व को मापने के लिए बी एम आई का भी प्रयोग किया जाता है, स्किन फोल्ड कैलिपर का भी प्रयोग किया जाता है, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर यानी दाब का भी प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट दोस्तों शारीरिक शिक्षा की कक्षा में विषय सामग्री प्रस्तुतिकरण का सही अनुक्रम है। सबसे पहले प्रदर्शन करेंगे, फिर अभ्यास करेंगे, फिर सुधार करेंगे, उसके बाद लास्ट में मूल्यांकन होता है।
नेक्स्ट है, परीक्षण के समय उल्टी आने के एहसास का कारण है। तो परीक्षण के समय उल्टी आने के एहसास का कारण है लैक्टिक एसिड का संग्रह होना। नेक्स्ट है, जब किसी परीक्षण टेस्ट की विश्वसनीयता तथा वैधता दोनों सिद्ध हो चुकी हों तो उस परीक्षण को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है कि वह स्टैंडर्ड टेस्ट है, यानी कि मानकीकृत परीक्षण है। नेक्स्ट दोस्तों, विवरणात्मक अनुसंधान की विभिन्न पद्धतियां हैं। तो उसके लिए पद्धतियां हैं सर्वेक्षण करना, केस अध्ययन एंड साक्षात्कार। नेक्स्ट है, अधिक ऊंचाई पर व्यक्ति ऊंचा कूद सकता है क्योंकि दोस्तों अधिक ऊंचाई पर ऑक्सीजन का लेवल दबाव कम हो जाता है और वायु प्रतिरोध वहां पे कम होता है तथा शरीर का वजन कम होता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, याद रखिएगा। वहाँ क्वेश्चन था कि अधिक ऊंचाई पर किस आ, क्या होता है, तो ऑक्सीजन का दबाव कम हो जाता है, यानी कि वायु प्रतिरोध कम हो जाता है, शरीर का वजन कम हो जाता है, इसलिए हाँ अधिक ऊंचाई पर व्यक्ति अधिक ऊंचा कूद सकता है। नेक्स्ट है, रस्सा कस्सी में एक्स तथा वाई एक दूसरे को खींच रहे हैं, पूरी शक्ति लगा देने के बावजूद भी वाई को एक्स द्वारा खींच लिया जाता है। वाई द्वारा किया गया कार्य क्या है? तो पूरी शक्ति लगाने के बाद भी वायु को एक्स खींच रहा है, यानी कि यहाँ पे वाई द्वारा ऋणात्मक कार्य किया जा रहा है। नेक्स्ट है, सामान्यतः मोटर एजुकेबिलिटी की व्याख्या की जाती है। यहाँ पे विभिन्न मोटर कौशल को शीघ्रता और आसानी से सीखने की योग्यता होता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि मीटर की स्प्रिंट में निहित संचलन की अवस्थाओं का सही क्रम है। तो मीटर की स्प्रिंट, जो स्प्रिंट दौड़ें होती है तेज गति की, जैसे द्रुत गतिवर्धन यानी कि फिर मंद गतिवर्धन, शून्य गतिवर्धन, ऋणात्मक गतिवर्धन, यहाँ पे संचलन की अवस्थाओं का क्रम होता है। नेक्स्ट है, फिजिकल फिटनेस इंडेक्स किस विद्वान ने विकसित किया था? तो फिजिकल फिटनेस इंडेक्स को फ्रेडरिक रांग रोगर्स ने बनाया था। नेक्स्ट है, शरीर में ज्वाइंट के पास दो हड्डियों के बीच के कोण को किस यंत्र से मापते हैं? तो इसे मापा जाता है गोनियोमीटर से। शरीर के दो आ, शरीर के ज्वाइंट यानी जोड़ों के पास दो हड्डियों के बीच को, दो अंगों के बीच के कोण को मापता है गोनियोमीटर, एंड मांसपेशियों के कार्य क्षमता लचीलापन को भी मापता है। ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी को कौन मेजर करता है? तो गोनियोमीटर, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पैरों और कमर की ताकत किस यंत्र से मापा जाता है? तो ताकत यानी स्ट्रेंथ की बात करें तो डायनामोमीटर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, हाथों की पकड़ मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? ग्रिप स्ट्रेंथ यानी कि लेफ्ट एंड राइट हाथों की पकड़ यानी ताकत को मापता है मैन्यूमीटर। ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, मांसपेशियों की कार्य क्षमता किस यंत्र से मापा जाता है? अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि मांसपेशियों की कार्य क्षमता जो एक्शन पोटेंशियल हमारे मांसपेशियों में आता है जिससे मांसपेशी कंट्रैक्ट होता है, तो कार्य क्षमता को मापा जाता है इलेक्ट्रोमायोग्राफी से।
नेक्स्ट है हवा की दिशा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं दोस्तों? विंड वार्ड गेज कहा जाता है। जबकि हवा की वेग मापने का यंत्र को कहते हैं विंड गेज और हवा की दिशा मापने के यंत्र को कहते हैं विंड वार्ड गेज। नेक्स्ट है एजिलिटी किससे मापी जाती है? एजिलिटी यानी चपलता, ठीक है, यह मापा जाता है शटल रन के द्वारा। नेक्स्ट है फ्लेक्सिबिलिटी किस से परीक्षण से मापी जाती है दोस्तों? तो flexibility and sit and reach test, goniometer and T G test आदि से मापा जाता है फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन। नेक्स्ट है टीची मीटर से क्या मापा जाता है दोस्तों? तो फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन मेजर किया जाता है। नेक्स्ट है रोगर की फिजिकल फिटनेस इंडेक्स के लिए आर्म स्ट्रेंथ के लिए कौन सा सूत्र अपनाया जाता है? तो यहाँ पे दिया हुआ है pull ups plus push up upon W upon ten plus S minus six sixteen sixty. Next दोस्तों मिनिमम मस्कुलर टेस्ट को किसने बनाया? तो मिनिमम मस्कुलर टेस्ट यानी कि न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता को मापने का टेस्ट बनाया क्रॉस वेबर ने उन्नीस सौ चौवन में, जिसमें छह टेस्ट आइटम्स होते हैं। नेक्स्ट है टटल पल्स रेटियो टेस्ट से क्या मापा जाता है? तो दोस्तों Tuttle pulse ratio test and Harvard step परीक्षण, बारह मिनट रन वॉक, बारह minute swimming, cycling and jogging, ये सभी से कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस को मेजर किया जाता है। जैसा कि दोस्तों जो टटल पल्स रेशियो टेस्ट है यह यू एस ए की लोआ यूनिवर्सिटी में W W Tuttle and R C Wilkins ने बनाया था उन्नीस सौ तीस ईस्वी में, और इसका पर्पज था यानी उद्देश्य था कार्डियोवैस्कुलर एंडोरेंस को मापना। तेरह इंच ऊंची बेंच को यह प्रयोग किया जाता है, जिसमें आराम की स्थिति में एक मिनट की हृदय गति मापी जाती है। उसके बाद एक मिनट तक व्यायाम किया, किया जाता है बेंच पर, अप अप डाउन डाउन। उसके बाद एक मिनट के पश्चात अभ्यास के पश्चात क्षतिपूर्ति यानी रिकवरी काल में दो मिनट की हृदय गति मापी जाती है। तो इसको कैलकुलेट करने का कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस को मापने का सूत्र है two minute pulse at recovery upon one minute pulse at rest. Next है हार्वर्ड स्टेप टेस्ट में पीईआई का वैल्यू निकालने का सूत्र क्या है? हार्वर्ड स्टेप टेस्ट भी दोस्तों कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मेजर करता है। इसको उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसीन ब्रोहा ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका के स्टूडेंट्स पर सबसे पहले प्रयोग किया था और इसको निकालने का सूत्र होता है पीईआई यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी इंडेक्स ज्ञात करने का सूत्र होता है duration in exercise in second गुणे सौ अपॉन टू गुणे sum of pulse count in recovery.
नेक्स्ट है दोस्तों, ऑफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट किसने बनाया था दोस्तों? तो प्यूल हंसिकर एंड गाय जी रिफ ने उन्नीस सौ अंठावन में बनाया था। जैसे कि उन्नीस सौ अंठावन में बनाया था प्यूल हंसिकर, जिसमें सात आइटम्स थे और उसके बाद एक आइटम्स को मेडिसिन बाल्थ्रो को हटा करके फिर Phil Hunsicker and Guy G Riff ने उन्नीस सौ छिहत्तर में बनाया। एंड जैसा कि आप ऑफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट वाले वीडियो को देखकर सभी चीज़ें क्लियर कर सकते हैं जो थ्योरी सेशन है। नेक्स्ट है explosive power of leg extensor muscles मापा जाता है, तो यह स्टैंडिंग ब्रॉड जंप से मापा जाता है। नेक्स्ट है मोटर एजुकेबिलिटी टेस्ट के नाम है, तो यहाँ पे Loa brace test and Matheny Johansson test जो मोटर एजुकेबिलिटी टेस्ट के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट दोस्तों, बैडमिंटन खेल के बॉली टेस्ट का नाम बताइए। तो बैडमिंटन खेल के बॉली टेस्ट का नाम है मिलर वाल वाली टेस्ट। क्या नाम है? मिलर वाल वाली टेस्ट। बैडमिंटन में तीन टेस्ट आइटम्स आते हैं जिसका मैंने ट्रिक बनाया हुआ था फिल्म एफ एल एम उनचास उनचास इक्यावन, ठीक है, एफ एल एम उनचास उनचास इक्यावन। एफ से हो जाएगा फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट जो उन्नीस सौ उनचास में बना। एल से हो जाएगा Lockhart M C Pherson badminton test उन्नीस सौ उनचास में बना। एम से मिलर वाल वाली टेस्ट उन्नीस सौ इक्यावन में बना। नेक्स्ट दोस्तों, फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट के दो टेस्ट बैटरीज यानी आइटम्स का क्या नाम है? तो इसके अंतर्गत फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट के अंतर्गत the serve test and clear test दो टेस्ट आइटम्स उसमें हैं। नेक्स्ट है फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट किसने और कब बनाया? तो इसको Esther French and Ellen Stelter ने उन्नीस सौ उनचास में बनाया। नेक्स्ट है Lockhart McPherson badminton test किसने और कब बनाया? इसको Alliance Lockhart and Frances A McPherson ने उन्नीस सौ उनचास में बनाया। नेक्स्ट दोस्तों, मिलर वाल वाली टेस्ट को किसने अब कब बनाया? तो फ्रांसिस ए मिलर ने उन्नीस सौ इक्यावन में बनाया। नेक्स्ट है लड़कों के लिए बनाए गए बास्केटबॉल टेस्ट के नाम बताइए। तो दोस्तों बास्केटबॉल टेस्ट जो है इसका मैंने ट्रिक आपको बताया हुआ था जे के एस एच चौंतीस सैतालीस पचपन उनहत्तर, ठीक है, इसका मैंने ट्रिक बताया था जे के एस एच पैंतीस चौंतीस सैतालीस पचपन उनहत्तर। जे से जोहानसन बास्केटबॉल टेस्ट, के से Knox basketball test, S से Stroop basketball test and H से हैरिसन बास्केटबॉल टेस्ट। तो टेस्ट के नाम है जो लड़कों के लिए है Johansson basketball test, Knox basketball test, Harrison basketball test.
नेक्स्ट है जोहानसन बास्केटबॉल टेस्ट किसने और कब बनाया? तो इसको बनाया उन्नीस सौ चौंतीस में एल विलियम जोहानसन ने उन्नीस सौ चौंतीस में बनाया और यह सबसे पुराना स्किल टेस्ट है जिसके अंतर्गत तीन टेस्ट आइटम आते हैं, field goal speed test, throw for accuracy and dribble test. Next है जोहानसन सॉकर टेस्ट, यानी कि फुटबॉल भी होता है एक जोहानसन, ठीक है, जोहानसन बास्केटबॉल टेस्ट भी है और जोहानसन सॉकर टेस्ट भी है। सॉकर यानी कि फुटबॉल टेस्ट के अंतर्गत तीन टेस्ट आइटम्स आते हैं, एम जे सी इक्यावन तिरपन तिरसठ अड़सठ। यहाँ पे सूत्र यहाँ बनाए थे मैं कि एम जे सी इक्यावन तिरसठ अड़सठ। एम से हो गया M C Donald soccer test, J से हो गया Johansson soccer test and C से हो गया क्रेव सॉकर टेस्ट। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि जोहानसन सॉकर टेस्ट किसने और कब बनाया? तो जोहानसन सॉकर टेस्ट को बनाया जोहान जोसेफ are Johansson ने उन्नीस सौ तिरसठ में। नेक्स्ट है वॉलीबॉल के रसल लैंज वॉलीबॉल टेस्ट किसने और कब बनाया? तो इसको बनाया Naomi Russell and Elizabeth Lange ने उन्नीस सौ चालीस में। वॉलीबॉल के अंतर्गत दो test item R B R B चालीस पैंतालीस महिला पुरुष यानी कि Russell Lange volleyball test and Brady volleyball test, याद रखिएगा। नेक्स्ट है ब्रेडी वॉलीबॉल टेस्ट किसने और कब बनाया? तो जॉर्ज एफ ब्रेडी ने उन्नीस सौ पैंतालीस में बनाया। नेक्स्ट है दोस्तों कि एक यदि एक ही व्यक्ति पर समान परिस्थितियों में उसी परीक्षण से दो या दो से अधिक बार माप किया जाए और उसका परिणाम लगभग समान हो तो यह परीक्षण क्या कहलाता है? तो कहा जाता है कि यह विश्वसनीय है यानी रिलायबल रिलायबल है, ठीक है। तो किसी परीक्षण को अच्छा है या नहीं उसके लिए रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, ऑब्जेक्टिविटी, नॉर्म्स और स्टैंडर्ड की जरूरत होती है। तो दोस्तों ये था परीक्षण मापन मूल्यांकन से दो वीडियोज, यह दूसरा पार्ट था। तो दोस्तों नेक्स्ट पार्ट होगा योगा और योगिक क्रियाओं से रिलेटेड, जिसमें सभी डाउट आपके योगा से रिलेटेड क्लियर किए जाएंगे, क्योंकि दोस्तों योगा टॉपिक ऐसा है जिससे क्वेश्चन हर बार हर बार पूछा जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।